मैं आपको इस नमूने में पड़ी डिजाइन बता रही हूँ इस नमूने में मैंने 28 फंदे डाले हैं और ये डिजाइन चार सलाईयों में बनी है चार फंदे सीधे है और दो फंदे उल्टे है पहला फंदा किनारे का सीधा बुना उसके बाद दो फंदे उल्टे बुने उन पीछे की चार फंदे सीधे बुने दो फंदे उल्टे बुने चार फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे पूरी सलाई में बुनेंगे चार फंदे सीधे बुने, दो फंदे उल्टे बुने, इसी तरह पूरी सलाई बुनेंगे, किनारे में एक फंदा सीधा बुनेंगे किनारे पर दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा है उल्टी सलाई में एक फंदा उल्टा बुनेंगे उसके बाद दो फंदे सीधे बुनेंगे उन आगे करके एक फंदा उल्टा बुना उसके बाद उन दो बाद सलाई पर लपेटी चार फंदे इस तरहें चार फंदों पर उन लपेटेंगे दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे बुने, चार फंदों पर उन्ल पेटेंगे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे बुनेंगे, चार उल्टे फंदों के उपर उन्ल पेटेंगे, दो बार, दो इस तरह से पूरी सलाई बुनेंगे, दो फंदे सीधे बुने, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, उन्ल पेटेंगे, दो पंदे सीधे बुने, एक पंदा उल्टा बुना, कि अब सीधी सलाई में कि देखिए ये इस तरह से बना है कि एक फंदा सीधा बुना दो फंदे उल्टे बुने पीछे की अब उन लपेटे हुए चारों फंदे खोल लिए और पीछे वाले दो फंदे आगे वाले फंदों के दो आगे वाले फंदों के उपर से इस तरह से निकाल दिये और आगे करके ये दोनों फंदे पहले बुन लिए बाद में पीछे वाले दोनों फंदे बुन लिए उन आगे की दो फंदे उल्टे बुने उन पीछे की चारो फंदे लपेटी वी उन खोल ली अब पीछे वाले दो फंदे आगे वाले दो फंदों से इस तरह से उपर से निकाल दिये और ये पहले बुन लिये दोनों फंदे पीछे वाले उसके बाद आगे वाले दोनों फंदे बुन लिये ये इस तरह से आएगी इसी तरह पूरी सलाई बुनेंगे देखिए चारों फंदे इस तरह से खोल लिए और दूसरी सलाई पर चड़ा लिए पीछे वाले दोनों फंदे आगे वाले दोनों फंदों के उपर से इस तरह निकाल दिए और ये दोनों फंदे तीसरा फंदा फिर चोथा फंदा दोनों सीधे बुल लिए और पीछे वाले भी दोनों फंदे सीधे बुल लिए उन आगे की दो फंदे उल्टे बुने और किनारे का फंदा एक सीधा बुना सीधी सलाई में एक फंदा सीधा बुनेंगे दो फंदे उल्टे बुनेंगे उसके बाद चार फंदे सीधे बुनेंगे दो फंदे उल्टे बुनेंगे, चार फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, इसी तरह पूरी सलाई बुनेंगे, किनारे का फंदा एक उल्टा बुनेंगे देखिए डिजाइन इस तरह से आई है इनी चार सलाईयों को दोराते हुए उपर डिजाइन डालेंगे